Hello students, welcome to Magnet Brains. हम जो अपनी बुक पढ़ा रहे हैं आपको आरोह भाग एक, तो उसका जो अब नया चैप्टर हमारे सामने आया है वो है galta loha. ये galta loha लिखित है शेखर जोशी जी द्वारा। तो शेखर जोशी ने जो ये कहानी लिखी है, इस पे इन्होंने क्यों लिखी, क्या कारण है, किस चीज किस विषय पर लिखी है, इन्होंने लिखी हुई है मतलब जो समाज में जातिगत विभाजन किया जाता है, जाति के अनुसार लोगों को कार्यकुशलता, इन सब चीज़ों का विभाजन किया जाता है, उस पर एक व्यंग किया है। व्यंग करते हुए बताया है ये चीज़ कि जो परंपरागत व्यवसाय अपनाया जाता है, परंपरागत व्यवसाय का मतलब ये होता है कि पीढ़ियों से जो व्यवसाय चले आ रहा है वही व्यवसाय अपनाया जाए। तो एक वर्ग तो वो दिखाया है, दूसरा वो दिखाया है कि जो अच्छा संभ्राम वर्ग होता है, अच्छा उच्च वर्ग होता है, उसमें भी अगर मुसीबतें आती हैं तो किस तरीके से चीज़ें बदलती हैं, उन्हें भी वही तकनीकी शिक्षा लेनी पड़ती है जो कि निम्न जाति के लोगों की परंपरागत व्यवसाय था। तो यहाँ पर देखते ही दोनों का सफ़र कैसा होता है, लेकिन आखिर में आके दोनों अपने आप को एक ही जगह पर पाते हैं। तो ये कहानी शुरू होगी, फिर एक अतीत में जाएगी, अतीत से फिर वर्तमान में आएगी, इस तरीके से ये चलेगी। पहले तो ये क्या चलेगी, वर्तमान में रहेगी, वर्तमान के बाद ये अतीत में यादों में चली जाएगी, जो कुछ पहले घटित हुआ है वो घटित होगा, फिर उसके बाद ये फिर से वर्तमान समय में आएगी। तो इसको पढ़ना शुरू करते हैं। शेखर जोशी जी ने जो ये कहानी हमारे सामने प्रस्तुत करी है। galta loha कहानी में समाज के जाति के विभाजन पर कई कोणों से टिप्पणी की गई है। कई कोण मतलब उन्होंने बताया है कि कई कई तरीके से होता है, सिर्फ ये व्यवसाय को लेकर ही नहीं होता। आप अगर कहीं स्कूलों में भी पढ़ रहे हैं या कहीं पे भी हो रहा है तो वो भी आप पर है, समाज में तो हो ही रहा है। आप कहीं इस गांव से निकलकर कहीं बाहर जाते हैं तो आपको भी वहां पर भी यही सब चीज़ों का सामना करना पड़ता है। ये सब हर तरीके से हर जगह हर क्षेत्र में हो रही परेशानियों को आप देखेंगे इसमें। यह कहानी लेखक के लेखन के अर्थ की गहराई को दर्शाती है कि उसने लिखी तो एक कहानी है, लेकिन इसके पीछे छुपे उद्देश्य की गहराई को समझाने के लिए उसने कितनी अच्छी कहानी लिखी है, ये बताया है इसमें। इस पूरी कहानी में लेखक की कोई मुखर टिप्पणी नहीं है। उन्होंने लेखक ने खुद अपने मुंह से कुछ भी नहीं कहा है, अपने लेखन के जरिए कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन समझने के लिए बहुत कुछ छोड़ दिया है हमारे ऊपर। इनमें एक मेधावी किंतु निर्धन ब्राह्मण युवक मोहन किन परिस्थितियों के चलते उस मनोदशा तक पहुंचता है जहां उसके लिए जाति अभिमान बेमानी हो जाता है। मतलब वो एक उच्च वर्ग का होता है, लेकिन परिस्थितियों वश जाके ऐसी जगह पहुंच जाता है जहां उसके लिए ये अभिमान किसी भी मतलब का नहीं रह पाता है।
सामाजिक विधि निषेधों को ताक पर रखकर वह धनराम लोहार के आफर पर बैठ ही बैठ ही नहीं, उसके काम में भी अपनी कुशलता दिखाता है। तो सामाजिक जो विधि निषेध होते हैं, मतलब समाज में जिन चीजों की मनाही होती है, कानून होता है कि उच्च वर्ग का व्यक्ति जो है वो निम्न वर्ग के यहाँ जाके बैठेगा नहीं, खाएगा नहीं, पानी नहीं पिएगा, ये सब जो निषेध होते हैं उन सभी निषेधों को जो है मोहन अलग कहीं रख देता है और जाकर एक लोहार के यहाँ बैठता ही नहीं है, अपनी कार्य कुशलता भी उसके कामों में दिखाता है। ये भी देखेंगे। मोहन का व्यक्तित्व जातिगत आधार पर निर्मित झूठे भाईचारे की जगह मेहनत कशों के सच्चे भाईचारे को प्रस्तावित करता प्रतीत होता है। इसका मतलब है मोहन का जो करेक्टर यहाँ पर दिखाई गया दिखाया गया है वो जाति प्रथा को नहीं दिखा रहा है। वो क्या बता रहा है, मेहनत के दम पर आप सब कुछ पा सकते हैं, आप जाति के दम पर नहीं पा सकते। इस चीज को इंडिकेट कर रहा है मोहन का जो करेक्टर है। मानो आ, मानो लोहा गलकर नया आकार ले रहा हो, मतलब मोहन जो है ना शुरू से क्या था, वो एक उच्च जाति में रहा, उच्च जाति में रहने के कारण वो उसी तरीके से रहा, लेकिन उसके साथ ऐसी परिस्थितियां हुई, वो ऐसी जगह पहुंचा, ऐसे कामों में उलझा कि वहां पर जाति का कोई मतलब नहीं था। और लौटकर फिर जब वापस वो अपने गांव आता है तो वो क्या होता है, वो पिघल कर तब कर एक लोहा बन चुका होता है, यानी कि अब वो सोना नहीं है, अर्थात वो अब वो जाति में बंधा हुआ व्यक्ति नहीं रह गया है। मोहन के पिता वंशीधर ने जीवन भर पुरोहिती की, अब वृद्धावस्था में उनसे कठिन श्रम व व्रत उपवास नहीं होता। उन्हें चंद्रदत्त के यहाँ रुद्री पाठ करने जाना था, परंतु जाने की तबीयत नहीं थी। अब यहां से कहानी शुरू होती है। मोहन के पिता हैं वंशीधर, जो एक पुरोहित हैं। पुरोहित मतलब दूसरों के घर जाके पूजा पाठ करना, ये सब चीजें उनका कार्य है। लेकिन अब वो वृद्ध हो चुके हैं, अब उनसे उतना सब नहीं होता। अब उन्हें कहाँ जाना था, चंद्रदत्त के यहाँ रुद्री पाठ करने जाना था, लेकिन उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, उनकी इच्छा नहीं थी वहां जाने की। मोहन उनका आश्रय समझ गया, लेकिन पिता का अनुष्ठान कर पाने में वह कुशल नहीं था। वो मतलब तो समझ रहा था कि वो नहीं जा पाएंगे, उनको उनकी उनकी हालत ठीक नहीं है, लेकिन वो पाठ वो नहीं कर सकता क्योंकि वो उसमें कुशल नहीं है, इसलिए वो कर नहीं सकता है। पिता का भार हल्का करने के लिए वह खेतों की ओर चला, लेकिन हंसुए की धार कुंद हो चुकी थी। उसे अपने दोस्त धनराम की याद आई। वो धनराम लोहार की दुकान पर धार लगवाने पहुंचा। तो उसने कहा, चलो अगर हम पुरोहिती नहीं कर सकते हैं तो हम पिताजी का दूसरा काम हल्का कर देते हैं। तो वो हंसुआ लेकर, हंसुआ मतलब हंसिया होती है, गोल सा होता है धारदार, उसको लेकर वो चल देता है कि हम चलो खेतों में जाके आपका थोड़ा काम हल्का कर देते हैं, आपकी तबीयत नहीं ठीक है। लेकिन जब हंसुआ उठाता है, देखता है कि उसमें धार नहीं है, तो वो कहता है, उसको याद आते हैं कि मेरा जो दोस्त है धनराम, उसके यहाँ चले जाते हैं।
सॉरी, उनके यहाँ चले जाते हैं, धार लगवा के आते हैं। तो वो वहां पहुंच जाता है, उसका दोस्त जो है वो लोहार होता है, वहां चला जाता है पहुंचाने के लिए। धनराम उसका सहपाठी था। अब सहपाठी मतलब स्कूल का जो विद्यालय था उसमें ये लोग साथ पढ़ते थे। दोनों बचपन की यादों में खो गए। मोहन ने मास्टर त्रिलोक सिंह के बारे में पूछा। अब जब मोहन और धनराम मिले तो उन्हें बचपन की यादें याद आ गई। बहुत दिनों बाद मिले थे तो बचपन में कैसे स्कूल में क्या क्या होता था उन्हें याद आया। फिर उन्हें याद आया कि उनका एक मास्टर थे त्रिलोक त्रिलोक सिंह, तो उनके बारे में पूछा कि भाई वो कैसे हैं। धनराम ने बताया कि वे पिछले साल ही गुजर गए, क्योंकि मोहन बाहर रहता था तो उसे गांव के बारे में इतना पता नहीं था। तो मोहन ने इसीलिए धनराम से पूछा कि मास्टर साहब कहाँ हैं, तो उसने बताया कि वो पिछले साल गुजर गए, अब वो नहीं रहे। दोनों हंस हंस कर उनकी बातें करने लगे। मोहन पढ़ाई व गायन में निपुण था, वह मास्टर का चहेता शिष्य था और उसे पूरे स्कूल का मॉनिटर बना रखा था। वे उसे कमजोर बच्चों को दंड देने का भी अधिकार देते थे। धनराम ने भी मोहन से ए मास्टर के आदेश पर डंडे खाए थे। तो अब क्या था, त्रिलोकनाथ जी के बारे में जैसी बात उठी तो ये लोग पुरानी बातें याद कर करके खूब हंसने लगे। तो उन्हें ये ये बात याद आनी शुरू हुई कि मोहन पढ़ने और गायन में, गाना गाने में बहुत ज़्यादा निपुण था, साथ ही जो है अपने मास्टर का चहेता भी था। तो इस कारण उसे पूरे स्कूल का मॉनिटर बनाया था और मॉनिटर को एक ये कार्य भी दिया था कि जो बच्चे कमज़ोर हैं या कुछ कर, गलत कार्य करते हैं तो उनको दंड देने का काम भी मोहन के ऊपर डाला गया था कि मोहन उनको दंड दे सकता है। तो धनराम उन बच्चों में से एक था जिन्हें मोहन से दंड प्राप्त हुआ था, मगर मास्टर जी के आदेश पर मोहन से धनराम को दंड प्राप्त हुआ था। धनराम ने क्या कहते हैं, धनराम ने जो है मोहन से काफी डंडे खाए थे। धनराम उसके प्रति स्नेह व आदर भाव रखता था, क्योंकि जातिगत आधार की ही हीनता उसके मन में भी बैठा दी गई थी। मगर मार खाने के बावजूद भी वो कभी मोहन से चिढ़ता नहीं था। वो हमेशा उसका सम्मान करता था और उसका आदर भी करता था। कारण ये था कि जो जातिगत विभिन्नताएं थी वो धनराम के मन में बैठी हुई थी। अब मोहन उच्च जाति का, धन धनराम नीच जाति का, नीच जाति का, निम्न जाति का था। तो क्या था ये कि उन दोनों के बीच जो डिफरेंस था, उस कारण से मोहन ने जो उसे दंड दिया था उसकी हीन भावना भी उसके दिल में घर नहीं करने पाई थी। तो वो सम्मान हमेशा के लिए उसके पास में बना हुआ था मोहन और उस जाति के लिए। उसे मोहन को कभी अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझा, वो कभी नहीं समझता था, क्योंकि वो प्रतिद्वंदी हम उसको मानते हैं जो हमारे बराबर में हो, और धनराम कभी भी मोहन के बराबरी समझता ही नहीं था। वो हमेशा समझता था भाई हम दोनों के बीच जाति का डिफरेंस है तो हम उसके बराबर कभी आ ही नहीं सकते, इसलिए वो जो डिफरेंस था वो उनके बीच में हमेशा बना हुआ था। धनराम गांव के खेतीहर या मजदूर परिवारों के लड़कों की तरह तीसरे दर्जे तक ही पढ़ा था। मास्टर जी उसका विशेष ध्यान रखते थे। धनराम को तेरह का पहाड़ा कभी याद नहीं हुआ, इसकी वजह से उसकी पिटाई होती थी। अब क्या था, धनराम क्या था, खेतीहर मजदूरों के परिवार से था, लोहार था, इसी तरीके से तो उन उनके प्रति भी भाव रखते थे मास्टर जी। तो मोहन को कभी भी तेरह का पहाड़ा याद नहीं हुआ। तो एक बार क्या हुआ कि धनराम को तेरह का पहाड़ा कभी याद नहीं, इसकी वजह से उसकी पिटाई होती थी, बहुत पिटाई उसकी करी जाती थी। मास्टर जी का नियम था कि सजा पाने वाले को अपने लिए हथियार ही जुटाना होगा। धनराम डर डर या मंद बुद्धि होने के कारण तेरह तेरह का पहाड़ा सुना नहीं पाया, कभी नहीं सुना पाया। मास्टर जी ने व्यंग किया, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें। तो अब क्या हुआ कि वो तेरह का पहाड़ा कभी याद नहीं कर पाया धनराम। तो ये हुआ तय कि भाई मास्टर जी तो पिटाई करेंगे, मगर नियम ये था कि जिसको दंड पाना है अपने लिए हथियार भी वो खुद ही चुनेगा, मतलब डंडा भी उसे खुद ही चुन के लाना पड़ेगा मार खाने के लिए। इस तरीके से वो कई बार मार खाया, कई बार हुआ, जब तेरह का पहाड़ा नहीं सुना पाया तो मास्टर जी ने एक बार ये चीज उसको व्यंग करते हुए हुए बोली थी कि तुम्हारे दिमाग में तो लोहा भरा है, क्योंकि वो लोहार का था, तुम्हें कभी भी ये तेरह का पहाड़ा याद नहीं होगा, इसमें कभी भी कोई, इसमें जो है विद्या का ताप नहीं लगेगा, मतलब इसमें विद्या कभी चढ़ ही नहीं सकती है। तो इस तरीके से उसके ऊपर तंज किया था। इतना कहकर उन्हें थैले से पांच छह दरातियां निकालकर धनराम को धार लगाने के लिए दे दी। इतना कहा और थैले से दरातियां निकाली, मतलब धार लगाने के लिए चाकू निकाली और दे दी उसको कि जाओ इसमें धार लगवाकर लेकर आना। हालांकि धनराम के पिता ने उसे हथौड़े से लेकर घन चलाने की विद्या सिखा दी। विद्या सीखने के दौरान मास्टर त्रिलोक सिंह उसे अपनी पसंद का बेत चुनने की छूट देते थे, परंतु गंगाराम इसका चुनाव स्वयं करते थे। एक दिन गंगाराम अचानक चल बसे। धनराम ने सहज भाव से उनकी विरासत संभाल ली। तो अब ये क्या हुआ, पहले हम आपको बता दें जो ये नाम आया है गंगाराम कौन है। गंगाराम धनराम के पिता हैं। तो क्या हुआ कि दरातियां निकाल के दे दी जो उनके पिता थे, यानी कि धनराम के जो पिता थे गंगाराम, उन्होंने सारी विद्या यानी कि घन चलाना, हथौड़ा चलाना, सारी विद्या जो है वो अपने बेटे को जो धीरे धीरे करके दे दी थी। एक दिन ऐसा हुआ कि उनके पिता धन धनराम के पिता गंगाराम अचानक चल बसे। तो अब क्या है, सब कुछ छोड़ के धनराम को वहां पर लोहार की जगह पर बैठना पड़ा, उनकी गद्दी लेनी पड़ी और उसने ले ली और वो खसा खुशी वो उस काम में लग गया।
इधर मोहन ने छात्रवृत्ति पाई, मोहन अच्छे प्रकार उसने छात्रवृत्ति पाई, मतलब पढ़ाई अच्छी करी तो उसको मिलने लगा, उसको स्कॉलरशिप मिलने लगी, पैसे मिलने लगे। इससे उसके पिता वंशीधर तिवारी उसे बड़ा आदमी बनाने का स्वप्न देखने लगे। जब इतनी बात हुई तो उन्हें लगा, सोचा कि हम अपने बेटे को जो है एक बड़ा व्यक्ति बनाएंगे। पैतृक धंधे ने उन्हें निराश कर दिया था, वे कभी परिवार का पूरा पेट नहीं भर पाए। अतः उन्होंने गांव से चार मील दूर स्कूल में उसे भेज दिया। शाम को थका मांदा मोहन घर लौटता तो पिता पुराण कथाओं से उसे उत्साहित करने की कोशिश करने लगते। तो अब क्या हुआ, उन्होंने सोचा कि हम इसको एक बड़ा आदमी बनाएंगे। क्यों वो उसको पुरोहिती के धंधे में नहीं डालना चाहते? क्योंकि वो अपने धंधे में क्या हुआ था, जो वो कार्य कर रहे थे, पुरोहिती का काम कर रहे थे, उसमें वो कभी भी पूरा घर का पूरा पेट भर ही नहीं पाते थे, सबकी इच्छाएं पूरी नहीं कर पाते थे। इसलिए उन्होंने मोहन को कभी भी इस कार्य में लाने की कोशिश ही नहीं करी। तो गांव से चार मील दूर जो है गांव स्कूल था, वहां पे उसका दाखिला करा दिया। मोहन शाम को थका मांदा लौटता, बहुत थक जाता था, तो उसे तरह तरह की कथाएं सुना के उसका मन बहलाने की कोशिश करते थे कि थोड़ी थकान उतर जाए मोहन की। वर्षा के दिनों में मोहन नदी पार गांव के यजमान के घर रहता था। एक दिन नदी में पानी कम था तथा मोहन घसियारों के साथ नदी पार कर रहा था। पहाड़ों पर भारी वर्षा के कारण अचानक नदी में बाढ़ आ गई कि किसी तरह वे घर पहुंचने पहुंचे। इस घटना के बाद वंशीधर घबरा गए और फिर मोहन को स्कूल ना भेजा। तो अब क्या था, वो जो स्कूल था, वो जहां पे ये पढ़ने जाता था, वहां जाने के लिए एक नदी पार करनी पड़ती थी। तो वर्षा के दिनों में क्या होता था, मोहन वो जहां पे स्कूल था उसी के पास इनका एक जाने पहचानने वाले एक रिश्तेदार थे, तो वहीं पर वो रह जाता था। वर्षा के दिनों में वो नदी पार नहीं करता था। एक दिन क्या हुआ, वर्षा नहीं हुई और नदी में पानी कम था, तो मोहन ने सोचा चलो घसियारों के साथ हम नदी पार कर लेते हैं। उसने नदी पार करने की कोशिश करी, मगर पहाड़ों पर बहुत तेज बारिश हुई थी, तो नदी में एकदम से बाढ़ आ गई। किसी तरह जान वान बचा के वो घर पहुंचा और घर में जब उसने बताया तो पिता को बहुत चिंता हो गई। तो उसने उसको वहां स्कूल ना भेजना उचित समझा कि अब हम उसको स्कूल नहीं भेजेंगे। उन्हीं दिनों बिरादरी का एक संपन्न परिवार का युवक रमेश लखनऊ से गांव आया हुआ था। उसने वंशीधर ने मोहन की पढ़ाई के संबंध में अपनी चिंता व्यक्त की तो वह उसे अपने साथ लखनऊ ले जाने को तैयार हो गया। उसके घर में एक प्राणी बढ़ने की कोई अंतर नहीं पड़ता। वंशीधर को रमेश के रूप में भगवान मिल गया था। अब क्या हुआ, अब होता ना संपन्न परिवार में एक उन्हीं के गांव में एक संपन्न परिवार का एक लड़का था रमेश, जो बाहर काम करता था, मतलब लखनऊ काम करता था। लखनऊ से वो कुछ समय के लिए गांव आया हुआ था। तो वंशीधर जब रमेश से मिले तो उसे मोहन की पढ़ाई के बारे में चिंता का विषय बताया उन्होंने। तो रमेश ने बोला कि ठीक है, मैं इसे शहर ले जाता हूं। तो फिर क्या था, वंशीधर को तो भगवान मिल गए, मनमांगी बात मिल गई, उनको जो वो चाहते थे वो मिल गया। तो वो उन्होंने रमेश को भेजने की तैयारी कर ली कि हम इसको अब लखनऊ भेज देंगे।
मोहन रमेश के साथ लखनऊ पहुंचा। यहां से जिंदगी का नया अध्याय शुरू हुआ। अब क्या हुआ, मोहन अभी तक जो जीता आया था उससे जस्ट उलट एक जगह पहुंच जाएगा जहां उसके जीवन का कुछ अलग ही स्वरूप बनने वाला है, एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। घर की महिलाओं के साथ साथ उसने गली की सभी औरतों के एक घर का काम करना शुरू कर दिया। मतलब घर के लोगों का काम तो करना ही था, ये लाना है, वो करना है, ये भराना है, ये पिसाना है, तो ये तो वो घर के लोग काम करता था। साथ साथ अगल बगल के गली के जो घर थे उन औरतों के भी कार्य वो करने लगा था। रमेश बड़ा बाबू था, बड़ा बाबू मतलब एक बड़े अच्छे पद पर था। वह मोहन को घरेलू नौकर से अधिक हैसियत नहीं देता था। अब देखिए उच्च कुल में हुआ तो क्या हुआ, वो नौकर समझता था। मोहन को यहाँ लाया था पढ़ाई कराने के लिए, लेकिन वो उसको यहाँ किस हैसियत से लेकर आया था, एक नौकर की हैसियत से लेकर आया था। मोहन भी यह बात समझता था, मोहन को भी यह बात समझ में आ गई थी। कह सुनकर उसने समीप के सामान्य स्कूल में दाखिला करा ली, करा दिया गया। कामों के बोझ व नए वातावरण के कारण वह अपनी पढ़ाई, वह अपनी कोई पहचान नहीं बना पाया। अब क्या हुआ, नया वातावरण था, गांव से निकल के स्कूल आया था तो पास में एक बगल में स्कूल था, वहां दाखिला करा दिया गया, लेकिन माहौल नया था। दूसरा घर में कामों का भी इतना दबाव था जिसके कारण वो अपनी पढ़ाई नहीं कर पाता था। तो जो चीजें करनी चाहिए वो नहीं हो पाई, जो एक पहचान बनानी चाहिए, ऊंचा आदमी बनने की जो वंशीधर ने सोची थी, वो सारी उम्मीदें यहाँ पूरी नहीं हो पा रही थी क्योंकि वो पढ़ाई अच्छे से नहीं कर पा रहा था। गर्मियों की छुट्टी में भी वह तभी घर जा पाता जब रमेश या उसके घर का कोई आदमी गांव जा रहा होता। उसे अगले दर्जे की तैयारी के नाम पर शहर में रोक लिया जाता था। तो गर्मियों की छुट्टी में भी वो घर तभी जा पाता जब रमेश के घर, रमेश या रमेश के घर वाले कोई अगर गांव जा रहे होते थे। उसे जाने ही नहीं दिया जाता था कि तुम्हें अगले दर्जे की तैयारी करनी, मतलब अगले क्लास क्लास की तुम्हें प्रिपरेशन करनी है, अब नई क्लास में एडमिशन लोगे तो तुम उसकी तैयारी करो। इस बहाने से उसे जो है कभी भी गांव नहीं जाने दिया जाता था। मोहन ने परिस्थितियों से समझौता कर लिया, वह घर वालों को वो असलियत बताकर दुखी नहीं करना चाहता था। उसने जो है घर वालों को नहीं बताया, जो चल रहा है उसी के साथ समझौता करके अपनी जिंदगी बिताता रहा। उसने घर में ये सारी परिस्थितियां कभी भी नहीं बताई। आठवीं कक्षा पास करने के बाद उसे आगे पढ़ने के लिए रमेश का परिवार उत्सुक नहीं था। मतलब एट्थ क्लास उसने पास कर ली तो उसके बाद रमेश का परिवार ये नहीं चाहता था कि अब वो आगे पढ़ाई करे। बेरोजगारी का तर्क देकर उसे तकनीकी स्कूल में दाखिला करा दिया गया। वह पहले की तरह घर व स्कूल के काम में व्यस्त रहता था। अब क्या हुआ कि भाई तुम आ, क्या कहते हैं, आजकल इतनी बेरोजगारी है, ज्यादा क्या पढ़ोगे, इससे अच्छा है कि तुम कोई तकनीकी शिक्षा ले लो, तुम अच्छा पढ़ोगे। तो बगल के एक कारखाने में उसको दाखिला करा दिया गया कि वो है। अब क्या था, जैसे वो घर और स्कूल के काम में बिजी रहता था, वैसे ही अब घर और कारखाने के कार्यों में पूरा दिन बिजी रहने लगा था।
डेढ़ दो वर्ष के बाद उसे कारखाने के चक्कर काटने पड़े, मतलब फिर वो कारखाने में काम करा। इधर वंशीधर को अपने बेटे के बड़े अफसर बनने की उम्मीद थी और वंशीधर क्या उम्मीद लगाए बैठे थे कि उनका बेटा जो है वो एक बड़ा आदमी बन गया है, बन जाएगा, मतलब इतनी पढ़ाई कर रहा है। जब उसे अवास्तविकता का पता चला तो उसे गहरा दुख हुआ। धनराम ने भी उससे पूछा तो उसने झूठ बोल दिया। धनराम ने उन्हें यही कहा, मोहन बचपन से ही बड़ा बुद्धिमान था। तो अब क्या था कि जब वंशीधर को ये चीज पता चलती है तो उसको बड़ा दुख होता है, और इधर धनराम मोहन के बारे में जब पूछता तो उसको भी यही बताया जाता कि नहीं वो बहुत खुश है, बुद्धिमान है, बुद्धिमान था तो अच्छी जगह पहुंच गया। ये सब चीजें उसको बताई, धनराम को भी बताई जाती थी। इस तरह मोहन और धनराम जीवन के कई प्रसंगों पर बातें करते रहे। मतलब कहाँ बैठे थे वो, धनराम के जहां पर लोहार का काम कराने हंसुए में धार लगवाने गया था, वहीं पे दोनों लोग बैठे हुए थे, ये अतीत की बातें याद कर रहे थे। तो इस तरीके से कई प्रसंग उन लोगों के आए हंसी मजाक करते हुए। धनराम ने हंसुए के फाल के को बेत से निकाल कर तपाया। मतलब इधर हाँ, क्या किया, वो अपना तपा रहा था, हंसुए में धार लगानी थी तो पहले उसको गर्म करना पड़ता है, फिर उसको पीटेंगे तब कहीं जाके उसमें धार लगेगी, और वो वह कार्य कर रहा था धनराम। फिर उसे धार लगा दी। आमतौर पर ब्राह्मण टोले के लोगों का शिल्पकार टोले में उठना बैठना नहीं होता था। मतलब जो ब्राह्मण, अब मोहन ब्राह्मण था, वो कभी भी ये शिल्पकार टोले में, मतलब यहाँ बड़ा जहां पर लोहार के यहाँ बैठा था, ऐसा कोई टोले में बैठना नहीं होता था, मनाही थी। उच्च उच्च जाति के लोग जो है वो निम्न जाति के लोगों के घरों के आसपास भी नहीं जाते थे। काम काज के सिलसिले में वे खड़े खड़े बातचीत निपटा ली जाती थी। अगर काम काज के बारे में जाना भी है तो खड़े खड़े बातचीत निपटा ली जाती थी, बैठना तो होता ही नहीं था। ब्राह्मण टोले के लोगों को बैठने के लिए कहना भी उनकी मर्यादा के विरुद्ध समझा जाता था। अगर ब्राह्मण टोले के लोगों को बोल दिया शिल्पकारों ने कि आइए बैठिए, तो ये बहुत ही बोला था, समझा ये जाता था कि ये ब्राह्मण टोले, टोले के लोगों का अपमान किया जा रहा है, इसलिए ऐसा बोलना भी मना था। मोहन धनराम की कार्यशाला में बैठकर उसके काम को देखने लगा। और क्या हुआ, इधर हंसुए में धार लगाने आया था तो बातचीत करते करते बैठ गया और उसके काम को भी देख रहा था वो, क्योंकि वो कारखाने में काम कर चुका था तो वो सारा काम भी देख रहा था। धनराम को अपने काम काम में लगा रहा और धनराम धन क्या था, वो सारा काम कर रहा था जो उसको मिला हुआ था, मतलब धार लगाने का और भी उसका जो काम था। वह लोहे की मोटी छड़ को भट्टी से गलाकर गोल बना रहा था। अब क्या, एक लंबी छड़ थी तो उसको उसे एक गोल सर्कल, उसको एक सर्कल बनाना था, मतलब उसको मोड़ के लंबी छड़ को लोहे की उसको मोड़ के गोल बनाना था। तो अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले उसको तपाना पड़ेगा, आग में तपाएंगे तब तो उसको ऐसे करके बेंड कर पाएंगे। तो वो तपाता है और उसको गोल घुमाने की कोशिश कर रहा था, किंतु वह छड़ निहाई पर ठीक से फंस नहीं रही थी। मतलब अब वो छड़ क्या हो रही थी, जे अब गरम गरम हाथ से तो पकड़नी नहीं है, तो एक पकड़ टाइप की होती है, उससे पकड़ के उन दोनों को ऐसे मिलाया जाता है, उसको निहाई बोलते हैं। वो निहाई पकड़ के जब उसको मिलाया जा रहा तो वो निहाई में वो ठीक से पकड़ नहीं पा रहा था। अतः लोहा ठीक ढंग से मुड़ नहीं पा रहा था। जब पकड़ ही नहीं पाएगा तो मुड़ेगा कैसे, तो वो मुड़ नहीं रहा था। मोहन कुछ देर उसे देखता रहा और फिर इसने दू, दूसरी पकड़ से लोहे को स्थिर कर लिया। थोड़ी देर तो मोहन देखता रहा, फिर वो उठा, उसने दूसरी पकड़ ली और उससे क्या किया, उस छड़ को पकड़ा, उस छड़ को पकड़ लिया। नपी तुली चोटों से छड़ को पीटते पीटते गोले का रूप दे डाला और उसे तुरंत ही पकड़ के उसको जो है मोड़ दिया और मोड़ने के साथ ही एक दो चोट के साथ है उसे एक गोल गोले के रूप में ले आया मोहन। मोहन के काम में स्फूर्ति देखकर धनराम अवाक रह गया। वो सोचा कि ब्राह्मण टोले का व्यक्ति इस काम में कैसे महारत हासिल करी, वो एकदम चौंक गया। वह पुरोहित खानदान के युवक द्वारा लोहार का काम करने पर आश्चर्यचकित था। धनराम के संकोच, धन संकट से उदासीन मोहन लोहे के छल्ले की गोलाई की जांच कर रहा था। उसकी आंखों में एक सजग चमक थी। और इधर क्या था, धनराम ये सारी सोच ही रहा था और उधर मोहन उसको मोड़ चुका था और मोड़ के बड़ी ही पैनी निगाहों से उनकी पूरी जांच कर रहा था कि ये ठीक हुआ है, ठीक से बैठा है कि नहीं बैठा है। और उधर धनराम उसे जो है विचित्र निगाहों से देख रहा था कि ये हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से इस कहानी में कोई टिप्पणी नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है कि चाहे निम्न जाति हो चाहे उच्च जाति हो, इंसान को अपने हुनर के जरिए, अपने काम के जरिए ही अपनी पहचान बनानी पड़ती है, नहीं तो परिस्थितियां उसे कहीं पर भी ले जा सकती हैं। जैसा मोहन के साथ हुआ, वो उच्च जाति के नाम पे वो गया तो शहर, लेकिन उसने सीखा भी क्या, वो लोहार का काम। और इधर धनराम भी वो एक लोहार था। तो जहां इतना घूम फिर के मोहन कहां पर आ गया और धनराम कहां पे था। तो इस तरीके से ये इस कहानी ने हमें ये समझाया कि जातिगत विविधता कुछ नहीं होती, सब हमारी मेहनत पर ही डिपेंड करता है। तो इस कहानी का यहीं पे अंत होता है। शेखर जोशी ने बहुत अच्छी कहानी बताते हुए हमें हमारे सामने बहुत ही एक सीरियस मैटर रखा है कि क्या चीजें सही हैं क्या नहीं है, ये प्रश्न इस कहानी के जरिए हमारे सामने छोड़ा है। रही बात इस पार्ट पे आधारित प्रश्नोत्तर की, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आपके सामने आएंगे। Thank you, bye bye.